आईपेल 10 में एक से बढ़कर एक रिकोर्ड बन रहे हैं लेकिन फिर भी क्रिकेट फैन्स थोड़े से निराश हैं क्योंकि इस सीजन में विराट कोहली और उनके टीम RCB अभी तक बिल्कुल फ्लोप साबित हुए हैं ये वही टीम है जो पिछले साल अपने दमदार खेल की बदोलत फाइनल तक पहुची थी लेकिन इस बार इस सीजन में ये ही टीम सबसे पहली बाहर होने वाली टीम भी बनी है अब ऐसे में लगातार मिल रही हार के बाद विराट कोहली से जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने जो प्रतिकरिया दी उस पर सुनिल गावसकर भड़क गया और उन्होंने विराट कोहली को एक बेहत बड़ी नसिहत देडा ली पता नहीं कहां चूक हो रही है कुछ समझ नहीं आ रहा है जैसे ही विराट कोहली ने ये बयान दिया वो निशाने पर आ गए पूर्व भरते कप्तान सुनिल गावसकर के दरसल विराट ने ये बात कही थी किंग्स लेवन पंजाद के खिलाफ मिली हार के बाद और जैसे ही विराट का ये बयान आया, सुनिल गावसकर ने तुरंत उन पर निशाना साधा, गावसकर ने कहा सबसे पहले विराट को अपनी शकल आइने में देखनी चाहिए, जो शोट उन्होंने खेला, वो अच्छा शोट नहीं था इडियन गारडन्स में केके आर के खिलाफ जो शोट उन्होंने खेला, वो भी बहतरी नहीं था आपको बता दें कि पंजाब के खिलाफ विराट कोहली महज 6 रनों पर बॉड़ हो गए थे और 149 रनों के आसान से लक्षको भी, दिगजों से सजी रोयल चैलेंजस बैंगलोरू के टीम जीत नहीं सकी और महज 119 रनों पर धेर हो गई आईपेल के इस सीजन में बैंगलोरू के टीम केके आर के खिलाफ भी महज 49 रनों पर धेर हो गई थी